तो Venom 2 मूवी हमारे सामने हैं और अगर आपको भी मेरी तरह इस मूवी का फ़स्ट पर्ट बहुत पसंद आया था तो इस मूवी में तो डबल मजा है तो बेसिकली ये मूवी एक बहुत आसम मूवी है जहाँ पर हमने आसम स्टोरी लाइन के साथ साथ आसम फार्ट सीन्स के साथ साथ थोड़े बहुत जोक्स भी देखे तो आज के इस वीडियो में वेनम लैट देर विधा कार्णेज की पूरी मूवी को एक्स्प्रेन करने वाले हैं तो ये वीडियो बहुत अमेजिंग होगा लेकिन मैं आपको बहुत बड़ी वाली स्पोईलर वानिंग दे देता हूँ क्योंकि इस वीडियो में बहुत ज़ादा स्पोईलर सोने वाले हैं तो फड़ावर से कैप्टन की शील को थ्रोकर की चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आप सुपरेर स्टूडियो का एक सुपरमेंबर बन पाओ तो मूवी एक्स्पलेशन शुरू करने से पहले बता दूँ कि मूवी की लास्ट यानि पोस्ट करजे सीन बहुत आसम है तो उसे मिस मत करना कहानी शुरू होती है एक और फैंसे जहां पे बहुत से अवेंडिट बच्चे होते हैं और इसी जगा हम देखते है कैसलरी और फ्रैंसेस को और ये दोनों कहीं मेंटल असाइलम जैसी जगा में बैठे हुए होते हैं लेकिन इसी बीच Francis को डरा हुआ देख के कैसरी उससे पूछता है कि तुम डरी हुई क्यों हो और डॉक्टर ने तुमें क्या बोला है और इसे के बीच Francis उससे कह दिया कि मेरी mutant power बहुत जादा बढ़ रही है और जल्दी मैं एक powerful mutant बनने वाली हूँ लेकिन ये बात तब भी सही थी लेकिन बहुत से लोग उसके उपर experiment करने के लिए आ रहे थे तो वो उसे और भी ज़्यादा confidence देता है कि तुम शांत रो बाकी सब कुछ देखा जाएगा लेकिन उसी बीच बहुत से लोग आते हैं और Francis को वहाँ से ले जाते हैं और इसके मुकावले में Cletus कुछ में नहीं गर पा रहा था मानो उसके बसका कुछ नहीं था वो दिवारों में हाथ मार रहा था तो कभी गाड़ियों के सीसो पे लेकिन वो Francis को नहीं बचा पाया वो से ले ही जा रहे थे लेकिन वैसे ही Francis अपनी Sonic Powers का यूज करती है यानि हमें ये भी बता चल गया कि उसके पास Sonic Boom Mutant Powers है लेकिन Francis के वोकल पावर से पुलिस की पूरी वैन ही पलेट जाती है और इसी बात से फ्रस्टेट होके एक पूलिस ओफिसर उसे गोली मार देता है उन्हें ऐसा लगने लग गया था कि Francis हम मर चुकी है लेकिन Francis अभी भी जिन्दा होती है इसके बाद हम देखते हैं कि वो उसे Raven Croft ले जाते हैं और वहां पर एक डॉक्टर उसके ओपर डिफरेंट डिफरेंट एकस्पेरिमेंट ट्राइ करती है और फिर एक वार्ट बोई Francis को एक न्यूस पेपर देता है जिसमें यह लिखा हुआ था कि क्या क्लेटलेस को मौत की सदा दी जाएगी क्योंकि क्लेटलेस ने बहुत ही बुरे काम किया है वो एक सीरेट किलर है और उसका केस बीच में फसा हुआ है कि उसे मौत की सदा दी जाए यह उसे छोड़ा जाए और इसके बारे में जो भी इंफुरमेशन क्लेक्ट की है वो और किसी ने नहीं बलकी एडी ब्रॉक मुझ से क्यों मिला रहे हो लेकिन वो तब भी कहता कि वो बस तुम से मिलना चाता है लेकिन पैट्रिक बोलता है कि कुछ डेट बोडी से रिलेटिड इंपोर्टेंट बात है जो वो तुम्हार साथ शेयर करना चाता है इसलिए उससे जाके जुरूर मिलो फिरा में वही ट्रेलर वाला सीन दिखता है जहांपे वैनम एडी से बाहर निकल के उसे खाने लग पड़ता है यानि पैट्रिक को खाने लग पड़ता है लेकिन उसी बीच एडी वैनम को खींचता है और वो दोने एक ट्वैलेट में चले जाते हैं बट कांट तो हो चुका पैट्रिक्स प्लस एक लेडी जो बात्रूम कर रही होती है वह सब एडी और वैनम की बाते सुन लेते हैं अच्छली में बात्रूम के अंदर वैनम एडी को कहता है कि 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 तुम्हें कोई बात समझ नहीं आती है बाहर सीड़ी में बहुत से लोगों को प्रोटक्शन की जर तो अब उन दोनों के बीच बात चीज शुरू हो जाती है लेकिन इजी बीच एडी उससे पूछता है कि स्थीधी तरह बताओ तुमने मुझे क्यों बुला है यार मुझे और भी काम धंदे होते हैं तो अब क्लेटलस उसे कहता है कि बस तुमें एक न्यूस प्रिंट करनी है मेरे फैंस के लिए और इसके बदले मैं तुमें वो एक्स्क्लूजिव इंटर्व्य दूँगा जिसमें मैं अपने सारे राज खोल दूँगा और जो भी मैंने कतल किये हैं वो सारे बता दूँगा और यह वही न्यूस थी जो फ्रैंसिस ने पहले से सुनी हुई थी लेकिन इसी बीच एडी वहां से जाने लगता है लेकिन क्लेटलस एकदम से उसे रोक लेता है जिसकी वैसे एडी का पूरा द्यान दिवान में बनी हुई कुछ पिक्चर्स के उपर चला जाता है उन पें इसलिए बाद में कभी बताया तो तब इसके बार में बात करेंगे तो अब घर आ जाता है और घर आते ही वैनम एडी को वह सारे डाइग्राम फिर से रिकाप करता है जो उन्होंने उस दिवार पे देखे थे ताकि एडी को और जादा कुलू मिल सके और फाइनली उन्हें बीच के एक ऐसी लोकेशन मिलती है जहां पे क्लेटरस ने सारी डाइड बॉडिस को छुपा के रखा था और नेक्स दे पूरी पुलिस की गैंग वहां पे बहुंच भी जाती है और बिल्कुल उसके वाल्स के अकॉर्डिंग उन्हें वहां पे बहुत सी डाइड बॉडिस मिल भी जाती है तो इसी बीच बहुत से रिपोर्टर एडी को यह कहते हैं कि यार क्लेटरस के तुम्हारा खास दोस्त था उसने तुम्हें सारी इंफॉर्मेशन दे दी और वैदे भी एडी उससे मिला था और उसने सारी डाइड बॉडिस की इंफॉर्मेशन एडी को दे थी तो कोई भी शक्तों करे गाई लेकिन यह पूरा इंटर्व्यू ओनलाइन हो रहा था और इसे पैट्रिक भी देख रहा था तो पैट्रिक बहुत ही जादा घुस्सों आता एडी से क्योंकि जब एडी को उसने बताने को कहा था कि उसने अंदर क्या कहा तो एडी नहीं क तरह से मौत की सथे सुनाए जाती है और इन सब बतों को फ्रेंसिस भी देखती है और मानों की उसका दो दिली टूट गया उपर से क्लेटलेस भी एडी के उपर गुसा था क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि आडी ने उसे धोका दिया है क्योंकि रादो राद फेमस हो गया तो क्लेडलेस को बेसल ऐसा लगेगा कि उसने ये फेमस होने के लिए किया था तो अब वैनम और एडी की छोड़ी मुड़ी टॉक होती है जहां पर वैनम एडी को बोलता है कि आप हम इंसानों को बचाना चाहिए और वो ये भी कहता है कि यार देखो हमें मुर्ग्या का करके परिशान हो गया मुझे सीधी तरह जिन्दा इंसान चाहिए लेकिन अब एडी वैनम को कहता है दो यार सबर करो अभी हम क्लेटस के केस में उलजे हुए हैं और अगर हमने कुछ भी ऐसा उल्टा सीधा किया तो FBI का सीधा शक हमारे उपर जाएगा तो अब वैनम और एडी की पुरानी मुविस की तरह ऐसा फ्रेंडली फाइल शुरू हो जाती है और फिर एडी वहां से निकल जाता है और निकलते निकलते वो बस यही कहा रहा था यार थोड़ी रिस्पेक्ट कर लिया करो यार तो और ऐसे करते हो मिसिस चैंक की शोब में एक बार फिट से पहुंच जाते है और वहीं से एडी पहुंच जाता है एक फाम में और फाम में बहुत सी मुर्गियों को वैनम अपना शिकार बना लेता है तो वहीं पर गुंड़ा एक और रोत को परेशान कर रहा था तो वैनम उस गुंड़े का बुराल करता है और उसे खाने हैं लग पड़ता है लेकिन उसी बीच एड़ी उसे reply में कहता है कि यार देखो छोड़ दो उसे नहीं तो फस जाएंगे बहुत बुरी तरह बहुत बढ़े बारे लग जाएंगे हमारे इसलिए छोड़ दो यार उसे तो वैनम कैसे ने कैसे करके मान जाता है और उस बं बात कर रहा होता है लेकिन कहीं ना कहीं एन को भी पता था कि वैनम अभी भी आड़ी के साथ है तो वह उसे पूछती है देखो सबस्ब्स बताओ वैनम अभी भी तुमारे साथ है ना और इसी की reply में एड़ी बोलता है नहीं नहीं ऐसे कुछ नहीं है वैनम पहले मर चुका है तो भी इसी बात है कि एड़ी को ảенно क्या तो होब लेकिन मुव Consider पाटा गें और ये बातों में आप यह जानती हैं कि तुम एड़ी के अंदर हो और मुझे पता है तुम एड़ी का अच्छे से ख्याल रख सकते हो इसलिए उसका अच्छे सब्सक्राना और एड़ी की हाल आसम साब breakfast त्यार कर रहा होता है क्योंकि अगर addy खाना नहीं खाएगा तो obvious ही बात है कि Venom को भी खाना नहीं मिलेगा क्योंकि वो दोनों अपस में जुड़े हुए हैं लेकिन उसी बीच उन दोनों के पास Kletis का एक message आता है जिसमें साफ साफ लिखा होता है कि बस तुमारी वज़ा से मुझे मौत की सजा मिल रही है और इसके साफ साफ Kletis के dark past के बारे में भी उसमें सब कुछ लिखा होता है कि किस तरह से उसने अपनी family को मारा है यानि Kletis इतना बुरा हो सकता है कि वो अपनी family तक को मार दे इसके बार letter में लिखा हुआ था कि इतना सब कुछ होने के बात भी उसके डैन ने उसे orphan age में बेज़ दिया जहां पर बहुत से बच्चे भी मिलके उसे मारते थे लेकिन फिर उसने बताया कि किस तरह वो फ्रेंसेस से मिला और किस तरह से उनके बीजे घहरी दोस्ती हो गई लास्ट में लिखा हुआ था कि मैं बस लास्ट बार लास्ट बार तुमसे मिलना चाता हूँ तो एडी भी बोलता है आँ चलो फिर से मिल लेते हैं तो अब एडी कलेटस से मिलने वहाँ चले जाता है और कलेटस बस यही कहता है कि मैं अपनी फैमली को बहुत मिस करता हूँ लेकिन एडी बोलता है तुम्हें नहीं लगता कि जो अपने परिवार को मार दे उसके मुझे यह बात शौवा नहीं देती है और बार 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 वो बस यही कह रहा था कि सिरफ तुम तुम भी मेरे मौत के जिम्मेदार हो और इसके उपर कलेटस उसे और भी बहुत कुछ बोलता है Actually में भी उसकी चाली होती है कि वैयनम को भी गुसा आसके और इसी बीच ऐसा ही होता है और वैनम भी गुसे से एडी की पीट से भार निकलता है और Cletus के उपर चड़ जाता है लेकिन जैयरी Venom उसे माने लगता है वैसे Cletus Venom को एक bight मार देता है तो वैसे Webनम को वैट मारता है वैसे वहां पे гár जाता है और इनकी fighters रुक आता है और Eddy भी वहां से चले जाता है लेकिन Eddy के जाते जाते क्लेटर्स उसे यह कह जाता है कि मैंने अमनी जिन्दगी में बहुत कुण चके हैं लेकिन इससे अजीब मैंने आज तक नहीं देखा तो अब आता है मूवी का में सीन जहां पर हमें पता चलता है कि क्लेटर्स ने जब वैनम को बाइट किया था तो वैनम की शरीर का कुछ हिस है वह भी बहुत गुस्से से कि या तुम्हें समझ नहीं आता है मैंने तुम्हें हजार बार मना किया कि असा मत किया करो उसके अगर गलती से भी मोत हो जाती तो उसकी मोत मेरे सर पे आ जाती पहले लगा था कि यह बस एक नॉर्मल फाइट है जो कि वैनम और एडी की चलती मारा सा सर मारा था और तो आप मूवी नेक्स दीन में पहुंच जाती है यानि क्लेटर्स के पास और वहाँ पे मानने वाले होते हैं एक रियक्शन लगाके यानि एक इंजेक्शन में रियक्शन को उन्होंने फिट किया और उसकी बोडी में भेजा ताकि उसकी मौत हो जाय लेकिन उस reaction का और जो Venom का एक तुकड़ा उसकी body में पड़ा था उनका कुछ अलगी reaction बन गया और इसी से जनम हो गया the big red the carnage का तो अब Carnage वहाँ से भागने लगता है और बहुत से लोग उसे दे के बहुत जादा डर जाते है कुछ पुलीस वाले उसे लोग नहीं कोशिश करते है लेकिन वो उनसे नहीं रुखता है पाकि एडी की वज़ा से ही कलेटस उस जेल से भागा एडी तो कहता है देखो यार मैंने कुछ नहीं किया है तुम फिट से मेरे ओपर चड़ रहे हो लेकिन पैट्रिक उसे कहता है कि तुम उससे मिलते थे वो तुमें सारी information देता था इसलिए तुम मेरे साथ चलो अब इक सीन में हम देखते हैं कि वेनम को कोई body नहीं मिल रही थी और उसी बीच वो एक लटकी के body में चल जाता है और एक party में चला जाता है अब actually में वहां पे सबका Halloween वाला mood था तो उन सब को ऐसा ही लगता है कि वेनम ने या किसी बंदे ने वेनम की costume type पहनी है और वह ब पूरे दुनिया को अराम से अपनी मुठी में कर सकते हैं लेकिन इसके रिप्लाइ में के लेस्ट यह कहता है कि पहले हम फ्रेंसिस को बचाएंगे बाकी बाते बात में देखेंगे तो अगले सीनिवा में दिखाया जाता है वैनम को तो वैनम उस पार्टी में बहुत जादा इंज्वाइक कर रहा था वैनम उस पार्टी को जीत भी चुका था यां लास्ट में यह भी दिखा जाता है कि वैनम एक स्पीश भी दे रहा है लेकिन अंदर या अंदर वह एड़िक कभी बहुत मिस कर रहा था अब एडी कि उस जगह में जाता है जहां पे वह कभी रहता तो एडी रिप्लाइ में बोलता है Francis Barrison तो पैट्रिक कहता है कि हम Francis को किसी और experiment के उपर ले जा रहे हैं तो actually मैं पैट्रिक यहां पर उस incident की बात कर रहे है जिस incident में उन्होंने Francis के उपर गोली चलाई थी जो मूवी के शुरुवाद में हुआ था जिसके बाद हमें कलेटर द पता लगाया कि वह आखिरकार है कहां तो आपको याद होगा तो रेवन क्रोफ्ट वही जगा है जहां पर फ्रेंसिस को रखा गया है तो यहीं पर कैटलेज फ्रेंसिस से मिलता है और वह उसे कारनेश रिवारे में बताता है तो आप वह सब गाड़ी से बाहर निकलने लग क्यारा मांग रहा है क्योंकि अपने वैनम में भी देखा था कि सिंभियोट को चॉक्लेट बहुत ही जादा प्रसंद होती है खासकर वैनम को और दूसरी और एड़ी पुलिस कस्टेडी में होता है क्योंकि पुलिस ओहलों को तो यहीं लगता है कि पिछली रात जो भी लेकिन यहां पर ट्विस्ट यह था कि वैनम खुद दी मिसिस चैंग की बोडि के अंदर था लेकिन Venom बोलता है कि मैं Eddie की मदद नहीं करूँगा जो उसलिए मेरे साथ किया उसके बाद तो बिलकुन नहीं लेकिन Anne उसे कैज़े न कैज़े करके मना लेती है और Venom ready हो जाता है एना में दिखा जाता है कि Catless किस तरह से पूरे के पूरे शेर को destroy कर रहा है और उसी बीच उसकी बोड़ी से कार नहीं निकलता है और वो बस यहीं गयता है My next target is Venom तो अब Anne Eddie से मिलने जाती है और Venom Anne के अंदर ही होता है तो वो अब Eddie के अंदर चला जाता है तो finally Eddie और Venom उनको रोकने के लिए चल पड़ते हैं और इसी बीच Venom Eddie को बोलता है तुमें नहीं लगता तुम कुछ चीज भूल रहे हो मुझसे माफी मागना तो ऐसा ही करके Eddie Venom से माफी माग लेता है और वहीं पर दूसरी और Patrick अपनी गाड़ी में होता है और आगे उसे कलेटस दिखता है और वह कलेटस को शूर करता है लेकिन कारनेज उसकी बोड़ी से बाहर आ जाता है और नेक्सीर में हम देखते हैं कि फ्रेंसेस एन के कर जाती है और उसकी रिंग और उसकी एक फोटो ले जाती है और फोटो की वाज़े से पता भी चल जाता है जाती है और पैटरिक भी वही होता है जिसे इन्होंने बंदी बनाया था और उसी बीच अपना हीरो एडी वेनम वहां आ जाता है लेकिन अब बहुत कमेडी सीन होता है और कारनेज केटलेस की बोड़ी से बाहर निकला आता है और जैसे वह बाहर निकलता है उसे देखते हैं भर केमारे एड़ी के अंदर ही चला जाता है। अब एड़ी ये पूछता है कि तुम भार क्यों ने आ रहे हो। तो फिर वैनम कहता है ये कार्णेज है, इसके खीज़ कोईने टिक सकता। यह मुझसे बड़ा है यह मुझसे स्मार्ट है और मेली यह मुझसे बहुत जाद अताकतवर है लेकिन अब एड़ी भी वैनम के सामने डील रखता है कि अगर तुम भार आए और उससे फाइट की तो तुम किसी को भी खा सकती हो मैं तुमें कुछ नहीं कहूंगा तो अब वैनम से कहार आ जाएगा तो वो भार आ गया और फिर होती है वैनम वसिस कारनेज की ओसम फाइट शुड़ू फाइट सीन ओसम था कभी वैनम कारनेज के उपर तो कभी कारनेज वैनम के उपर लेकिन अन्द कारनेज वैनम को बहुत बूरी तरह कपड़ों की तरह दो किया दो रायट को मारा गया था तो डंशेम वैसा करता है कानेज के किलाब और उसके भी एक्स्ट्रिम हीट से मानने की कोशिच करता हूं उसके पर क्रेशिंफंक देता है और वहां पर गच्टी बच्ति है जो मुझे स्वाइटि氣 का चार्ठी का और लिए तो नेश्स-स को पकड़ता है और उसका दम गुड जाता है और वही पर गिर जाती है है कि उसकी बोड़ी प्याप पूरा कंट्रॉल कार्णेज का ही है तो इसी को देखके एड़ी वैनम से यह कहता है कि देखो कोई भी मारे तरह परफेक्ट कॉम्बो नहीं है हर कोई डिफरेंट है लेकिन हमारा कॉम्बो देखने लाइक है तो वैनम भी कार्णेज के पास उस टाइम तक वहां पर आ गया था लेकिन अब कार्णेज भी अपनी स्पाइक को वैनम के अंदर गुजेड रहा है और वह यहीं बात करता है कि हम दोनों में से एक को तो मर नहीं होगा लेकिन उसी बीच वैनम फ्रेंसिस को यह कहता है कि एक जोड़तार सोनिक बूम मारो और वह वैसा है करती है और वहां पर सब कुछ तूड़ने लग जाता है लेकिन इसके अफेक्ट से दोनों सिंबियोइट अपनी होस्ट की बोड़ी से भी भार आ जाते हैं लेकिन नेक्स में दिखा जाता है कि फ्रेंसिस इन्हीं जाता पावस को यूज करने के बार नीचे फिर से कहसीडी की बोड़ी में खुशने के कोशिश करता लेकिन अपना वन away आ जाता है और वो से खा लेता है वैसे बीजाते और फिर एडी देन को कहता है कि तुम एन का ख्याल रखना और लास में दिखा जाता है कि पैट्रिक्स अभी भी जिन्द है और उसे कुछ नहीं हुआ है और यह मूवी खतम हो जाती है तो अब आता है इस मूवी का पॉस्ट क्रेडिट सीन जहां पे में दिखा जाता है कि वै लाए में एडी कहता है कि हम सब का एक नाएक पास तो जुरूर ही होता है लेकिन वैनम बोलता है जो मैं तुम्हें पताऊंगा उसे सुनने के मां दिमाग ही फट जाएगा तो अब एडी को लगता है कि वह अपने सिंबियोड गॉइड यानि नॉल के वारे में उसे बताए तो फाइनली फाइनली अपना वैनम किनेक्ट हो रहा है अपने मैं युनिवर्स ते यहिवी से हैर देन वही दिखा जाता था सब अपने मार्वल सिन्मेटिक युझेवा सपडर coup को हराया था यहिंश के बात का सीन था और इसे ओसंस्पेंस के साथ मोवी खत्म हो जाती है तो क्या अब Venom MCU का हिस्स है ये बातों में आने वाली movies में ही पता चलेगी लेकिन इस post credit scene के उपर एक dedicated video बन सकता है मैंने इस वार गोशिश की है कि movie को एक different way में explain करने की उम्मिदा आपको explanation पसंद आई होगी हाला कि मैं इस वीडियो को बहुत पहले ही upload करने वाला था लेकिन कुछ personal reasons की वज़ा से इस वीडियो को में late upload कर रहा हूँ तो मैं आपको highly recommend करूंगा कि आप Venom 2 movie को cinema's में enjoy करो जो की आने वाली है 15 of October को यानि 2-3 दिन बादी और मैं आपको spoiler warning पहले ही दे चुका हूँ इसलिए comment में इसा मत बोला कि spoilers के वारे में तो यार बताया है नहीं तो यह था complete video जहां पे हमने Venom 2 की पूरी movie को explain किया उमीदा आपको video पसंद आया होगा video पसंद आया है तो इसे like औशियर जुरूर कर देना चैनल को subscribe करके बल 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 आइकन को जुरूर रण कर देना और नाव फोर्गेट इस यह सुर्वीर श्टूडियो और यह ओला सुपर हीरोस TAN SS-10 Assemble